खबर दिल्ली से है दिल्ली पुलिस थाना सदर बाजार के द्वारा पठाकों को लेकर की गई शक्ती करने पर एक व्यक्ति हुआ गिरफतार थाना सदर बाजार के द्वारा आट सो छे किलो पठाके बरामत के गए हैं ये सबी पटाके किलोना वियापारियों मुहम्मद खुर्शीद अली के द्वारा बॉर्डर से दिली लाए गया गया दिली पुलिस को मिली जानकारी के अधार पर इस व्यक्ति उगरफतार किया गया है इसके पास याट सो शे किलो पटाके मिले नौर्थ दिली के जीपी मनु मुझ कुमार मीडा के द्वारा बताया गया कि दिली पुलिस अपनी तरह से अपनी तरफ से पुल्तर से मुष्पयाद है प्टाक फुले कर लगातार कदम उठाय जा रहे हैं और जैसे जैसे दिवाली में जबीक आरी है इस तरीके की गतिविदिया जरूर देखने को मिलती है सुजयख्ती को गिरफतार कर देया गया थानासबर बजार की टीम के द्वारा मुवमत खुशीद अली जो 32 परशी है इसको गिरफतार किया गया है दिली सदर बाजार मार्केट में इस ते खिलौने के दुकान है जो बच्चों के खिलौने बेचते हैं अगर जैसे ही दि पाबंदी लगाई गई है पाबंदी लगाई गई है पाबंदी इसको ले करके मनुष कुमान मेडा ने क्या कुछ का है आप दी सुजीख से ते जाए ने कल हमने अफैर किया है जिसमें करीब 806 लो पाटाके जो विदाउट लाइसेंस इलीगल फटाके थे उनको पपड़ रही है इससे पहले भी सदरवजार में करीब 500 किलो का हमने और हम कंटिन्यू कर रहे हैं यह सब नज़र रखना किस तरीके से पुलिस से बच करके ये लोग इस तरीके से पाटाकों को बेच रहे हैं जबकि सुप्रीम कोड के दुआरा जो ओर्डर है उसमें भी कहा गया है क पाटाके दिली में नहीं पेची जा सकते हैं यह जो बॉर्डर अलाके हैं वहां से खरीद लाते हैं और फिर छोटे-छोटे अमांट्स में यह कोई मांगता है तो इसको दे देते हैं इस तरीके से करते हैं चोटा सा यह एक गोडाउन टाइपस बना लेते हैं तो इसी के लिए एंड इन सब चीजों में पुले सकती से करवाई तरी जिन लोगों को आपने पी पकड़ा है किया इसी भी तरीके की इन्वेस्टिगेशन में सामने आए हैं कि उनके और जानने वाले ऐसे लोग क्योंकि आम तोर पर यह लोग साथ में मिलकर ही कर रहे होते हैं तो फटाको की का काम भी करने लग गया था तो जिसके तहट इसको पकड़ लिया गया है तो और्गनाइजड मैनर में कोई इन्फरमिशन नहीं आई है कि इस तरीके से कोई चल रहा हो जो इंडिवीजूल केसे आ रहे हैं हमारे उपर जो भी हम हमें पता लग रहे हैं उन पर हम करते हैं करते हैं